Hello everyone and once again welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, Looker Studio course के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किस तरीके से किसी रिपोर्ट के अंदर हम लोग Branded queries को और नॉन Branded queries को अलग कर सकते हैं, उनको किस तरीके से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कहने का सीधा सा मतलब यह है कि यहाँ पर जैसे आप देख रहे हो मेरे पास एक Google Search Console की रिपोर्ट है और यहाँ पर आपको पता ही होगा कि Google Search Console के अंदर क्वेरी वाइज आपको जो है बहुत सारी मैट्रिसेस की एनालिसिस करने का ऑप्शन मिलता है। जैसे फॉर एग्जांपल कि किस क्वेरी के ऊपर कितने क्लिक्स आए, किस क्वेरी के ऊपर जो है वो कितने इंप्रेशंस आए। जैसे मैं अगर यहाँ पर इंप्रेशन जो है वो सेलेक्ट कर लूँ, या किस क्वेरी की जो एवरेज पोजीशन है वो क्या थी, जैसे मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो इस टाइप से डिफरेंट डिफरेंट मैट्रिसेस के अराउंड आप एनालिसिस कर सकते हैं क्वेरी को ध्यान में रख के, क्वेरी को डायमेंशन बनाकर। तो यहाँ पर अगर मैं ये चाहता हूँ कि जैसे लेट्स से यहाँ पर प्रो मूवर्स लिखा हुआ है, तो इफ आई एम अज्यूमिंग कि प्रो मूवर्स किसी ब्रांड का नाम है, तो मैं अगर ये चाहता हूँ कि जहां कहीं भी क्वेरीज में अगर प्रो मूवर्स आ रहा है तो मैं चाहता हूँ कि उसको मैं क्लासीफाई कर सकूं एज Branded queries, और जहां कहीं भी प्रो मूवर्स नहीं आ रहा है वहां पर उसको मैं क्लासीफाई कर सकूं एज नॉन ब्रांडेड क्वेरी। तो जहां जहां प्रो मूवर्स है मैं चाहता हूं एक और यहां पर कॉलम बन जाए और प्रो मूवर्स के आगे जो है वो ब्रांडेड लिख जाए, और जहां जहां प्रो मूवर्स नहीं है, जैसे अगर मैं बात करूं यहां पर, राइट, जैसे ये मूवर्स है केवल, यहां पर प्रो मूवर्स नहीं है, तो अगर कहीं पर प्रो मूवर्स नहीं है तो हम ये चाह रहे हैं कि वो चीज नॉन ब्रांडेड क्वेरी में क्लासिफाइड हो जाए। तो इसको अगर आपको करना है तो आपको फिर थोड़ी सी रेजेक्स की जो इंफॉर्मेशन है वो होनी चाहिए। तो मैं यहाँ सीधे डायमेंशन में जाऊंगा और एक नई डायमेंशन में यहाँ पर बनाऊंगा, राइट, और यहाँ मैं लिख देता हूँ ब्रांडेड और नॉन ब्रांडेड, फाइन। और यहाँ पर मैं एक जो है वो सिंटैक्स लिखूंगा। इस सिंटैक्स को मैं समझा देता हूं आपको, फाइन। सो ये जो सिंटैक्स यहाँ पर लिखा हुआ है थोड़ा सा बड़ा करके आपको समझा देता हूं। So the case is when regex expression जो है वो कंटेन करेगी क्वेरी के अंदर प्रो मूवर्स, राइट। तो लोग इस टाइप से भी प्रो मूवर्स सर्च कर रहे होंगे या फिर इस टाइप से भी सर्च कर रहे होंगे, ठीक है। तो मैं दोनों ही चीजें यहाँ पर मेंशन कर देता हूँ। सो अगर किसी क्वेरी के अंदर प्रो मूवर्स इस तरीके से या प्रो मूवर्स इस तरीके से कंटेन होता है, देन उसको ब्रांडेड लेबल कर दो, अदरवाइज वो नॉन ब्रांडेड तो है ही है, then we will end the case, right. So मैं इसको कॉपी करके यहाँ पर मैं रिप्लेस कर दूंगा एंड देन यहाँ पर मैं देखूंगा, यहाँ पर मेरे को ग्रीन टिक तो दिख ही रहा है, राइट, और नेम भी मैंने रख दिया इसका ब्रांडेड और नॉन ब्रांडेड, और now we will apply it. तो जैसे मैं इसको अप्लाई करूंगा, अब अगर आप देखोगे तो आपको यहाँ पर देखिए क्लासिफिकेशन जो है ना वो काफी प्रॉपर दिख रहा है। जैसे ये देखिए यहाँ पर प्रो मूवर्स है, ठीक है, तो ब्रांडेड में आ गया, यहाँ प्रो मूवर्स है तो ब्रांडेड में आ गया, यहाँ पर प्रो मूवर्स है तो ब्रांडेड में आ गया। तो आपको पता चल रहा है कि ब्रांडेड क्वेरी से कितने क्लिक्स वगैरह आए हुए हैं, राइट। सो अगर मैं क्वेरी को यहाँ हटा दूं, ये जो क्वेरीज आपको दिख रही है, और केवल मैं ब्रांडेड और नॉन ब्रांडेड के बेसिस पर इन मैट्रिसेस के एनालिसिस करना चाहूँ तो that is very much possible. तो मैं सिंपली क्वेरी को हटाऊंगा, अब केवल मेरे को दो चीजें यहाँ पर दिखाई देंगी। तो I can create these kind of reports also. आपको एक्सप्लोर करने की जरूरत है, छोटे छोटे बहुत सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, और कोशिश करिए और रिसर्च करने की कोशिश करिए कि डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से आप किस तरीके से नई डायमेंशंस बना सकते हैं रेजेक्स के बेसिस पर। अब रेजेक्स का जो यहाँ पर हम लोगों ने इस्तेमाल किया है that is basically regex contains का हम लोगों ने इस्तेमाल किया है। अगर आप इसको देखेंगे तो यहाँ पर रेजेक्स कंटेन्स है। इसी तरीके से डिफरेंट डिफरेंट टाइप से भी आप रेजेक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर आ जाऊं तो आप देखें जैसे यहाँ पर रेजेक्स कंटेन्स आपको दिख रहा है, ठीक है, ये सारा जो है हमारा वो रेजेक्स कंटेन्स का है। इसी तरीके से रेजेक्स एक्सप्रेशन मैच का भी है, मतलब अगर आप एग्जैक्टली उसी चीज को चाहते हैं, हम तो कंटेन्स को लेकर चल रहे हैं, जिसकी वजह से जैसे मैं यहाँ से अगर वापस क्वेरी डालूं तो मैं आपको समझाता हूं एक बार, हमने कंटेन्स किया हुआ, राइट, तो जिस भी क्वेरी के अंदर प्रो मूवर्स कंटेन करेगा, जैसे यहां पर आप देख रहे हो ना कंटेन कर रहा है, इसलिए ये ब्रांडेड हो गया। बट अगर आप एग्जैक्ट रखते तो जब तक एग्जैक्ट प्रो मूवर नहीं होगा तब तक वो उसको नहीं लेगा। जैसे Google Ads में हमारे जो कीवर्ड्स होते हैं ना, मैच टाइप्स होते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से। तो यहाँ पर इसका प्रॉपर जो है वो डॉक्यूमेंटेशन भी दिया हुआ है, किस तरीके से आप एक्सप्रेशन में जो एक्सट्रैक्ट है उसका यूज कर सकते हैं, रिप्लेस का किस तरीके से यूज कर सकते हैं। वैसे सबसे ज्यादा जो यूज होने वाली एक्सप्रेशन है दैट इज कंटेन्स, और उसके कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स भी यहाँ पर दिए हुए कि किस टाइप से इस एक्सप्रेशन का इस्तेमाल किया जाता है। मैंने आपको एक प्रैक्टिकल केस बताया कि ब्रांडेड और नॉन ब्रांडेड को किस तरीके से आप कैटेगराइज कर सकते हैं और फिर उससे आप फर्दर अपनी एनालिसिस कर सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.